आप जिस चीज पर Focus करते हैं वो ग्रो होता है। आप जिस चीज के बारे में सोचते हैं वो एक्सपैंड करता है और जिस चीज को आप पकड़ लेते हैं वो आपकी किस्मत बन जाता है। Focus करना एक वैल्यूएबल स्किल है। जैसे जैसे दुनिया तेजी से डेवलप हो रही है, इतनी सारी इंफॉर्मेशन और बहुत कुछ चल रहा है, तो इससे ध्यान भटकना, अलग थलग और खोया हुआ महसूस करना आसान हो गया है। ऐसे में जरूरी चीजों पर Focus करने के बारे में ये बुक अच्छी गाइड है। आज हम focus book के बारे में बात करेंगे जिसे Daniel Goleman ने लिखा है। इसमें आप पर्सनल लाइफ से प्रोफेशनल लाइफ तक जरूरी चीजों पर Focus करने के बारे में जानेंगे। Focus की तीन कैटेगरीज हैं, inner, other and outer. Balance बनाए रखने और ज्यादा प्रोडक्टिव बनने के लिए हर कैटेगरी जरूरी है। एक लीडर बनने के लिए आपको उन चीजों पर Focus करने में सक्षम होना चाहिए जो आपके पर्सनल और प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए जरूरी हो। इस book summary में हम Focus के उतार चढ़ाव की बेसिक बातों के बारे में जानेंगे और अपने माइंडसेट की कंडीशन दया पर डिपेंड रहने से कैसे बचे इस बारे में जरूरी इंसाइट जानेंगे। लेकिन इससे पहले कि आप इस वीडियो में खो जाएं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। हमारा चैनल यूट्यूब के बेस्ट समरी चैनल में से एक है। हमारी वीडियोस कभी-कभी थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि हम बुक और कंटेंट की क्वालिटी पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इस बुक को आसानी से समझाने के लिए हम इसके इंपॉर्टेंट लेसन्स को आठ चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली चीज जो हमें करनी है वो है अपने काम से प्यार करें। जब आप सुबह उठते हैं तो जिस काम में भी आपका दिन बिजी रहने वाला है, क्या आप उसे लेकर एक्साइटेड होते हैं? हार्वर्ड और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में किए गए रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग अपने काम को लेकर एक्साइटेड रहते हैं वो नॉर्मल लोगों के मुकाबले अच्छा परफॉर्म करते हैं। एक्साइटेड रहने के लिए वो अपने काम को एक बड़े पर्पस से जोड़े रखते हैं। इस तरह के ज्यादातर लोग अपने टास्क को फ्लो फ्लो में बहुत अच्छा कर लेते हैं। लेकिन जो लोग अपने काम को लेकर मोटिवेटेड नहीं होते, इस तरह के लोग ज्यादातर टाइम या तो स्ट्रेस में होते हैं या बोर हो जाते हैं। लाइफ या किसी भी काम में फ्लो तब आता है जब हम वो करें जिसे पसंद करते हैं, जैसे अपने मनपसंद काम की जॉब या बिजनेस करना। किसी भी फील्ड में बड़ी अचीवमेंट हासिल करने वाले लोगों में ये चीज कॉमन है। इसलिए सफल लोग अपने मनपसंद काम को करते हुए उसमें आने वाले चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार रहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि आगे बढ़ने का हर अगला रास्ता तभी खुलता है जब आप किसी ऐसे काम से डील करते हैं जो आपकी कैपेबिलिटीज को ज्यादा से ज्यादा चैलेंज करता है। इसके अलावा हम उस काम को Focus से करते हैं जिसे लेकर इमोशनल होते हैं या जो काम हमारे इमोशन से जुड़ा होता है। फिर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उस काम में सफल हो रहे हैं या नहीं। उसके लिए इमोशनल कनेक्शन से अपने काम को लेकर हमारे अंदर एक डीप Focus का फ्लो शुरू हो जाता है। इस कंडीशन में हाथ में लिए हुए काम के लिए हम ज्यादा एक्टिवली एफर्ट्स करते हैं। जब हमारा माइंड इस कंडीशन में होता है तो हम जो भी गोल बनाते हैं उसमें अपना बेस्ट परफॉर्म करने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है। स्टडी से पता चलता है कि कई लोग डे ड्रीमिंग करते हैं, जैसे सोशल मीडिया या यूट्यूब पर अपने करियर के सफल लोगों की लाइफस्टाइल देखने में घंटों बर्बाद करते हैं, लेकिन उस लाइफस्टाइल को जीने के लिए अपने सबसे जरूरी काम में अच्छा बनने में कम टाइम देते हैं, जिससे उनका Focus बिखर जाता है और उनके अंदर आइसोलेशन और सैडनेस बहुत ज्यादा होने लगती है और दूसरों की सक्सेस देखकर जेलेसी की फीलिंग आने लगती है।
इस तरह की सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए अपने आप को ऐसे काम करने में बिजी रखें जो आपके लिए जरूरी है और जो आप पसंद भी करते हैं। इससे आपका मोटिवेशन और एक्साइटमेंट बढ़ने लगेगा और आपके अंदर एक सेंस ऑफ पर्पस डेवलप होने लगेगा। इसलिए उस काम पर अपना Focus करना जरूरी है जिसे आप सबसे जरूरी मानते हैं और उसे करने में भी मजा आता है। दूसरी चीज जिसका ध्यान रखना है वो है आज को एंजॉय करें। एक बार ऑथर की एक दोस्त जो कि एक मेडिटेशन टीचर थी, वो एक स्टोरी बता रही थी। एक बार उनके पास एक लॉयर आया। अब जैसा कि एक लॉयर का काम होता है, वो लॉयर भी अपने क्लाइंट का केस जीतने के लिए अपनी पूरी पावर के साथ कोर्ट में आर्गुमेंट करते, कई बार रात रात भर जाकर रिसर्च करने और तैयारी करने में लगे रहते। अब दिन भर वो लॉयर गुस्से और तेज आवाज वाले माहौल में रहते थे, इसलिए उनकी ये आदत सी बन गई थी कि इसी तरह सोचना, अपने क्लाइंट को प्रॉब्लम से निकालने के लिए स्ट्रैटेजीज बनाते टाइम अपने आप को आर्ग्यू करते हुए इमेजिन करना, इन सब चीजों की वजह से अब ज्यादातर टाइम उनका माइंडसेट गुस्से में रहता था। एक दिन लॉयर की मुलाकात उस लेडी से हुई। माइंडफुलनेस यानी कि अपने माइंड के बारे में फुली अवेयर रहने के बारे में सिखाने के लिए लेडी ने उन्हें कुछ किशमिश देकर एक एक करके खाने के लिए कहा। जैसा कि लेडी ने कहा था कि वो हर किशमिश को खाते हुए उस पल का पूरा मजा लें और किशमिश का पूरा स्वाद लेते। फिर लेडी ने लॉयर से अपना पूरा ध्यान अपनी सांसों की नेचुरल फ्लो की तरफ Focus करने के लिए कहा और इस दौरान अपने दिमाग में चल रहे दूसरे सभी थॉट्स को इग्नोर करने के लिए कहा। इस तरह वो अगले पंद्रह मिनट तक अपनी सांसों पर Focus करते रहे और पंद्रह मिनट के बाद उनके दिमाग में चल रही हलचल शांत हो गई। जब हम पूरा ध्यान अपनी सेंसेस पर लगाते हैं तो माइंड अपनी डिफॉल्ट बकबक को बंद कर देता है। क्या आपने इसे नोटिस किया है कि लाइफ में भी मुश्किलें होने के बावजूद आपकी पालतू बिल्ली दुलार से आपकी गोद में कूद रही होती है और आपका डॉग दरवाजे पर एक्साइटमेंट से आपका इंतजार करता है? मुश्किलें उनकी लाइफ में भी हैं, फिर भी ये इतने खुश क्यों हैं? क्योंकि ये अपने आज के मोमेंट पर Focus करते हैं। लेकिन हमारे साथ कुछ अलग है। हम अक्सर अपने दिमाग को फिजूल की चीजों में लगाकर भटकाए रखते हैं और जितना ज्यादा हमारा मन भटकता है उतना ही कम हम ये ऑब्जर्व कर पाते हैं कि सच में हमें क्या पसंद है और सबसे इंपॉर्टेंट काम कौन से हैं जिन्हें करने से बाकी के रिजल्ट अपने आप मिल सकते हैं। एक रिसर्च में कई स्टूडेंट्स को एक ही सब्जेक्ट पढ़ने के लिए दिया गया। रिपोर्ट में पाया गया कि ज्यादातर स्टूडेंट्स पढ़ते टाइम इधर उधर देख रहे थे और यूं कहें कि Focus नहीं कर रहे थे। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम बिना पसंद की चीज को पढ़ते या करते हैं तो अक्सर मन भटकता है और हमें एक जगह Focus करने पर मुश्किल होती है। फिर स्टूडेंट की दूसरे ग्रुप को वही सब्जेक्ट दिए गए जो उन्हें पसंद थे। इस बार मोस्टली सभी बच्चे ध्यान से अपने सब्जेक्ट को पढ़ रहे थे। एक्सीडेंट में घायल हुए एक हजार ड्राइवर की एक स्टडी में पाया गया कि एक्सीडेंट से ठीक पहले उनका दिमाग किसी और चीज में भटक रहा था। भटकाने वाले थॉट्स जितने ज्यादा तेजी से चल रहे थे, ड्राइवर के एक्सीडेंट होने के चांसेस उतने ही ज्यादा थे। जैसे जैसे दिमाग भटकता है, काम पर Focus करने वाले हमारे न्यूरल सर्किट डीएक्टिवेट होने लगते हैं, जिससे हम जरूरी काम को Focus के साथ करने की बजाय डे ड्रीमिंग करने लगते हैं। इसलिए इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि जब हम डे ड्रीमिंग करते हैं तो अपने हाथ में लिए हुए उस काम में ज्यादा गलतियां करते हैं। तो लेसन यही है कि अपने Focus को बढ़ाने के लिए अभी जो काम आपके हाथ में है उसे पूरे मजे से करें। तीसरा पॉइंट है अपने attention को रिस्टोर करें।
टाइम टाइम पर कुछ मिनट का रेस्ट लेते रहें। इससे हमारे माइंड की एनर्जी रिस्टोर होती है और हम फिर से उसी तरह Focus कर पाते हैं। आपके माइंड में आ रहा होगा कि माइंड की मसल्स को आराम कैसे मिलेगा। ये तो हमेशा ही काम करती रहती हैं, तो इसके लिए इन तरीकों को अपनाएं। आराम करने के लिए ब्रेक लें। सबसे ज्यादा रिलैक्स माहौल नेचर में है, इसलिए नेचर में टाइम बिताएं। कुछ टाइम शांत माहौल में बिताना हमारे Focus और पेशेंस को बढ़ाता है। इसके लिए आप किसी पार्क में जा सकते हैं। सनसेट के टाइम बादलों की रेडनेस या तितली के उड़ने जैसे पल को फील करके भी आप ऐसा कर सकते हैं। ये एक्टिविटीज हमें अंदर से रेस्ट करने का मौका देती है, Focus और मेमोरी बढ़ती है और ऑब्जर्वेशन पावर इंप्रूव होती है। अब हमें ये समझना होगा कि will power हमारा Focus कैसे बढ़ाती है। अपनी will power को मजबूत करने पर Focus करें। यह हमारे इनर Focus को बढ़ाने के लिए जरूरी फैक्टर में से एक है। कोई भी गोल पूरा करने के लिए डीप Focus, इंस्पिरेशन और मजबूत will power, in qualities की जरूरत होती है। हमारी will power हमारी लाइफ में क्या होगा इसको डिसाइड करने में जरूरी रोल निभाती है। एग्जाम्पल के लिए ये देखा गया है कि जो बच्चे मजबूत will power वाले होते हैं वो अपनी कमिटमेंट पर बने रहते हैं, लेकिन जिनकी will power कमजोर होती है उनके अपने कमिटमेंट पर बने रहने की पॉसिबिलिटी कम होती है। एक स्टडी में एक हज़ार से ज्यादा बच्चों के साथ एक्सपेरिमेंट किया गया, जिसमें उनकी फ्रस्ट्रेशन, बेचैनी, Focus और कमिटमेंट जैसी फीलिंग्स को हैंडल करने की एबिलिटी को एनालाइज किया गया। 20 साल बाद इन सभी बच्चों की लाइफ को फिर से स्टडी किया गया और इस टाइम उनकी हेल्थ, पैसों और क्रिमिनल रिकॉर्ड को एनालाइज किया गया। रिजल्ट से पता चला कि बचपन में जिस बच्चे का सेल्फ कंट्रोल या कमिटमेंट जितना अच्छा था, वो अपनी लाइफ के इस पीरियड में उतनी ही ज्यादा सफल और खुश थे। सेल्फ कंट्रोल और will power ऐसी क्वालिटीज हैं जिन्हें आप जबरदस्ती डेवलप नहीं कर सकते। इसके लिए आप जो काम करते हैं उससे प्यार होना जरूरी है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा काम हमारी पर्सनल वैल्यूज को रिफ्लेक्ट करता है। अगर आप अपने काम से प्यार करते हैं तो वो आपका मजबूत will power और Focus के साथ अपने गोल्स की तरफ आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करेगा और बिना रिजल्ट की परवाह किए आपको एंड तक जरूरी एफर्ट्स करने के लिए मोटिवेट करता रहेगा। जॉर्ज लुकास ने जब स्टार वॉर्स मूवी बनाने के लिए डायरेक्टर को अपनी स्क्रिप्ट दिखाई तो उन्हें वो बहुत अच्छी लगी और उस पर मूवी बनाने का डिसीजन लिया। लेकिन मूवी बनाते टाइम डायरेक्टर ने कुछ ऑब्जर्व किया और मूवी के मेन आइडिया में बदलाव करने के लिए कहा। लेकिन जॉर्ज लुकास अपने क्रिएटिव आइडिया को लेकर बहुत कॉन्फिडेंट थे, इसलिए उनके इस अलग माइंडसेट की वजह से उन्हें इस मूवी रोल से बाहर कर दिया गया। लेकिन जॉर्ज लुकस नहीं रुके और मूवी बनाने के लिए उन्होंने प्रोडक्शन में अपने खुद के पैसे इन्वेस्ट किए। इस तरह जॉर्ज लुकस जिस आइडिया से प्यार करते थे उसके साथ ही मूवी बनाई। मूवी रिलीज हुई और काफी हिट साबित हुई। उनका अपने काम को लेकर प्यार ही था जिसने Focus करने और बुरे टाइम में आगे बढ़ते रहने के लिए मोटिवेट किया। पांचवा पॉइंट है अच्छे रिलेशनशिप बनाने के लिए इमोशनल सिंपैथी पर Focus करें। दूसरों के साथ एक मजबूत रिलेशन बनाने के लिए सिंपैथी बहुत जरूरी है। सिंपैथी दो तरह की होती है, कॉग्निटिव सिंपैथी और इमोशनल सिंपैथी। कॉग्निटिव सिंपैथी वो है जो हमें दूसरों की आंखों के जरिए दुनिया को देखने में कैपेबल बनाती है। ये हमें दूसरे लोगों के माइंडसेट और उन तरीकों को समझने में हेल्प करती है जिससे वो दुनिया को समझते हैं। एग्जाम्पल के लिए, जब कोई इंसान आपसे कहता है कि वो दुखी है क्योंकि उसके किसी करीबी रिलेटिव की डेथ हो गई है, तो अगर आप कॉग्निटिव सिंपैथी रखते हैं तो उसकी रियलिटी को मान लेते हैं, लेकिन ये फील करने की कोशिश नहीं करते कि वो कैसा फील कर रहे हैं।
इमोशनल सिंपैथी में आप वैसा फील करते हैं जैसा सामने वाला फील कर रहा है। एक स्टडी में इमोशनल सिंपैथी रखने वाले लोगों के माइंड को तब तक देखा गया जब वो दूसरे लोगों को खतरनाक बिजली के झटके लगते हुए देख रहे थे। स्टडी में पता चला कि ये देखते टाइम उनके माइंड के पेन सर्किट भी एक्टिवेट थे। दूसरे शब्दों में वो अपने माइंड में दूसरे के दर्द को फील कर पा रहे थे। जब आप इस तरह की सिंपैथी रखते हैं तो ये आपको सामने वाले की कंडीशन को देखने और फील करने दोनों की परमिशन देता है, जिससे दोनों के बीच मज़बूत और अंडरस्टैंडिंग रिलेशन बनाना आसान हो जाता है। एग्ज़ाम्पल के लिए, जो डॉक्टर अपने पेशेंट के साथ सिंपैथी एक्सप्रेस नहीं करते, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो ऐसे डॉक्टर के खिलाफ एफआईआर करने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, जबकि जो अपने पेशेंट की प्रॉब्लम को ठीक से समझने और सॉल्व करने में दिल से इंटरेस्ट दिखाते हैं और पेशेंट के दर्द के लिए सिंपैथी दिखाते हैं, पेशेंट भी उन्हें समझते हैं और अगर उनसे कभी कोई गलती हो भी जाए तो अपना समझकर माफ़ कर देते हैं। इसलिए लोगों के साथ इमोशनल सिंपैथी दिखाने पर Focus करें। ये हैबिट लोगों के साथ मज़बूत रिलेशन बनाने में हेल्प करेगी। अगला पॉइंट है बड़ी पिक्चर पर ध्यान दें और अपने इन्फ्लुएंस को मैनेज करें। ज़्यादातर लोग अपनी इमीडिएट लाइफ में क्या हो रहा है इस पर ध्यान देते हैं और सिर्फ़ शॉर्ट टर्म के लिए प्लान बनाने पर Focus करते हैं। इस माइंडसेट के साथ प्रॉब्लम यह है कि वो दूर के ऐसे चैलेंजेस से डील करने की तैयारी नहीं करते या उन्हें इग्नोर करते हैं जो लॉन्ग टर्म में उनकी लाइफ को काफ़ी इन्फ्लुएंस करेंगे। हालाँकि ये हमारे नेचर का हिस्सा है, हम अक्सर दूर की जरूरतों जैसे इमरजेंसी फंड्स में हमारे मंथली खर्चों के कम से कम छह महीने का अमाउंट होना चाहिए। अपनी रिटायरमेंट से पहले खर्चों से डबल इनकम देने वाले पैसिव इनकम सोर्सेज होने चाहिए। हम इनका अंदाज़ा लगाने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि उनकी ज़रूरत अभी फील नहीं होती, जबकि शॉर्ट टर्म चीज़ें सामने दिखती हैं, जैसे घर का रेंट, लोन की ईएमआई या दोस्तों के साथ अगले हफ़्ते घूमने जाना। इसलिए इन पर तुरंत Focus करते हैं और अपना ज़्यादातर टाइम, पैसे और एनर्जी इन पर खर्च कर देते हैं। फ्यूचर की जरूरतों के लिए हमें लगता है कि उन्हें ठीक करने के लिए अभी काफ़ी टाइम है। एग्ज़ाम्पल के लिए, खराब फाइनेंशियल हैबिट्स के इफ़ेक्ट कई लोगों की लाइफ में इसके इमीडिएट रिज़ल्ट नहीं दिखते हैं। हालाँकि हमारी इमीडिएट प्रॉब्लम्स पर ध्यान देने की आदत बहुत नेचुरल है, लेकिन इसे बैलेंस ना करने से ये एक सीरियस प्रॉब्लम बन सकती है और बड़ी पिक्चर को इग्नोर करना फ्यूचर में नुकसानदायक हो सकता है। एग्ज़ाम्पल के लिए, हमारे प्लेनेट के रिसोर्सेज जैसे साफ़ हवा और पानी, अगर उन्हें सेव करने पर ध्यान नहीं दिया तो एक दिन ये सब कुछ खत्म हो जाएँगे, जिससे आने वाली पीढ़ी को परेशानी होगी। इस तरह जब आप बड़ी पिक्चर पर ध्यान देंगे और उससे जुड़े छोटे एक्शंस या भी जो काम करने ज़रूरी हैं, उन्हें करने के लिए आपका Focus अपने आप बढ़ने लगेगा। जैसे आप पैसिव इनकम सोर्सेज बनाने के लिए अभी जो करेंगे उसे पूरे Focus से करेंगे। सिर्फ़ इमीडिएट चीज़ों पर ध्यान देने में परेशानी यह है कि जब आप सिर्फ़ शॉर्ट टर्म के रिज़ल्ट पर Focus करके किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो प्रॉब्लम से हमें जो राहत मिलती है वो कुछ टाइम के लिए ही होती है। इसलिए कुछ टाइम के बाद वो प्रॉब्लम किसी न किसी रूप में फिर से आने लगती है और अक्सर चीज़ों को पहले से खराब कर देती है, जबकि लॉन्ग टर्म थिंकिंग से कुछ टाइम के लिए तो तकलीफ़ हो सकती है, लेकिन लंबे टाइम के लिए वो प्रॉब्लम ही दूर हो जाती है। एग्ज़ाम्पल के लिए ट्रैफ़िक जैम की प्रॉब्लम के बारे में सोचें। इसका सॉल्यूशन ज़्यादा से ज़्यादा रोड या हाईवे बनाना है। हालाँकि हाईवे बनते टाइम रोड के चारों तरफ़ जाम लगने लगता है और ट्रैफ़िक को आने जाने में परेशानी होती है, लेकिन एक बार उसके बन जाने के बाद वहाँ से आना जाना बहुत आसान हो जाता है।
इसका रिज़ल्ट ये होता है कि वहाँ पहले से ज़्यादा गाड़ियाँ आ जा सकती हैं। इस तरह किसी भी चीज़ की बड़ी पिक्चर पर Focus करना हमें न सिर्फ़ इमीडिएट सॉल्यूशन के लिए, बल्कि फ्यूचर की जरूरतों को पूरा करने में भी काबिल बनाता है। ये माइंडसेट आपको आने वाली लाइफ को अच्छी तरह लीड करने और प्रेजेंट की ज़रूरी टास्क पर अच्छी तरह Focus करने की परमिशन देता है। अगला पॉइंट है अच्छी लीडरशिप मिलकर Focus के साथ काम करने पर टिकी होती है। जब एक सफल ऑर्गेनाइजेशन को लीड करने की बात आती है तो अच्छी तरह से Focus करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। कंपनी को सही टाइम पर, सही जगह पर ले जाना, उसके लीडर की सेल्फ अवेयरनेस या Focus पर डिपेंड करता है। हालाँकि हाई आईक्यू आपको किसी एक काम में सबसे अच्छा परफॉर्म करने के काबिल बना सकता है, लेकिन सिर्फ़ ये क्वालिटी एक अच्छा लीडर बनने के लिए काफ़ी नहीं है। जब तक आपके अंदर सेल्फ अवेयरनेस नहीं होगी कि आपकी अच्छाइयाँ या कमियाँ क्या हैं, टीम मेंबर की अच्छाइयाँ या कमियाँ क्या हैं, तो आप उन्हें ठीक कैसे कर सकते हैं, तब तक एक इफ़ेक्टिव लीडर बनना मुश्किल है। जिनके अंदर ये अवेयरनेस नहीं होती, ऐसे ज़्यादातर ओनर अपने एम्प्लॉयज़ की कमियाँ निकालते हैं और उन्हें उनके नेचुरल पोटेंशियल से ज़्यादा काम करवाने की कोशिश करते हैं। एम्प्लॉयज़ की स्किल कुछ और होती है और उनके ओनर अपने मन से कोई दूसरा काम करने के लिए कहते हैं। ये बिहेवियर एक नेगेटिव माहौल को जन्म देता है, क्योंकि सिर्फ़ अपने रिज़ल्ट पर उनका Focus उन्हें इस बात की तरफ़ Focus करने नहीं देता कि उनके इस डिसीज़न का आसपास के टीम मेंबर्स पर क्या इन्फ्लुएंस पड़ सकता है। एक ऐसे लीडर के बारे में सोचे जो अपनी टीम पर ध्यान देता है, उनकी छोटी छोटी अचीवमेंट की तारीफ़ करता है और इस सच्चाई को मानता है कि कुछ ऐसे काम हैं जो वो बिना सीखे खुद से नहीं कर सकते। इस तरह के लीडर के पास सेल्फ अवेयरनेस होती है। वो अपनी कमियों के साथ साथ अपनी टीम की कमज़ोरी को जानते हैं और इसलिए एक दूसरे की वीकनेस को अपनी अपनी स्ट्रेंथ से दूर करते हुए एक मज़बूत टीम बना पाते हैं। वो दूसरों के काम करने के तरीकों और उनकी काबिलियत पर भरोसा करते हैं और जहाँ ज़रूरत हो टीम मेंबर्स को अपने तरीके से काम करने की परमिशन देते हैं। इसके अलावा एक इफ़ेक्टिव लीडर अपने विजन को लेकर काफ़ी फोकस्ड होते हैं। वो जानते हैं कि एक लीडर का विजन जितना ज़्यादा क्लियर और गोल ओरिएंटेड होता है, उतनी ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है कि वो दूसरों को खुद पर भरोसा करने और उस गोल के लिए अपने साथ काम करने के लिए कन्विंस कर सके। एक बड़ा विजन हर प्रॉफिटेबल बिज़नेस प्लान की नींव है। इस तरह के विजन को रियलिटी में लाने के लिए ऐसे शानदार लीडर की ज़रूरत होती है, जिसका हमेशा अपने विजन पर Focus रहे। टीम मेंबर्स को इस पर काम करने के लिए भरोसा दिलाएँ और उन्हें समझाएँ कि यह हासिल किया जा सकता है। नाइनटीन सेंचुरी में ज़्यादातर लोगों का ये मानना था कि मिडिल क्लास हाउसवाइफ सिलाई मशीन जैसी महँगी चीज़ नहीं खरीद सकती, लेकिन सिंगर कंपनी का विजन था हर घर में सिलाई मशीन पहुंचाना। उन्होंने अपने विजन पर Focus किया और कम प्राइस की मशीन बनाकर मार्केटिंग के ज़रिए और इसी तरह के अलग अलग तरीकों को अपनाकर लगभग घर घर की हाउसवाइफ के लिए सिलाई मशीन को खरीदना आसान बना दिया। और इस तरह उन्होंने हर घर में सिलाई मशीन के अपने विजन को, लोगों की डिज़ायर जैसे दुनिया भर की महिलाओं को सेल्फ एम्पावर करने के विजन के साथ आगे बढ़ाया। इस तरह के सफल लीडर्स दूसरों को सफल बनने में हेल्प करने के लिए मोटिवेटेड होते हैं, सिर्फ़ रिज़ल्ट पर बहुत ज़्यादा Focus करने, लेकिन अपने आसपास के लोगों पर उनके इन्फ्लुएंस से अनजान रहने के बजाय अच्छे लीडर दूसरों को एम्पावर करने और सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करते हैं। अच्छा लीडर अपने एम्प्लॉय को किसी भी काम के लिए सिर्फ़ ऑर्डर देने के बजाय उसके नेचुरल टैलेंट को पहचानने और उसे डेवलप करने पर Focus करते हैं। इसके अपोजिट इनएफेक्टिव लीडर्स दूसरों पर उनके इन्फ्लुएंस को देख नहीं पाते, जिससे उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है।
एग्जाम्पल के लिए गल्फ ऑफ मैक्सिको में बीपी ऑयल फैक्ट्री की वजह से हुई आपदा की वजह से कई पक्षी और जानवर मर रहे थे। गल्फ के लोग इसके लिए बीपी ऑयल फैक्ट्री की ड्रिलिंग को ब्लेम कर रहे थे। बीपी कंपनी के सीईओ टोनी हेवर्ड ने जनता के इमोशन के लिए सिंपैथी दिखाने की बजाय घमंड में मीडिया को कुछ इस तरह से कहा, यहाँ कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जो इस बात को लेकर मुझसे ज्यादा शर्मिंदा हो, इसलिए आप लोग अपने काम से काम रखो, हम जल्दी से ठीक कर देंगे। इस बिहेवियर से लोगों में बीपी कंपनी के लिए गुस्से की लहर को जगा दिया, जिससे जनता की नजरों में कंपनी की इमेज पहले से खराब हो गई। ये एक अच्छा एग्जाम्पल था जिससे आपको साफ पता चल रहा है कि क्या हो सकता है जब एक लीडर ये देख नहीं पाता कि उनके एक्शंस का दूसरों पर क्या इफेक्ट हो रहा है और लोग किस तरह रिस्पॉन्स की उम्मीद करते हैं। इसलिए अवेयरनेस के साथ डिसीजन लें, अपने विजन और एक्शंस को लेकर Focus रहें। अगला पॉइंट है सफल लीडर की तरह फ्यूचरिस्टिक अप्रोच रखें। सफल लीडर फ्यूचरिस्टिक चीजों पर भी Focus करते हैं। ये माइंडसेट उन्हें मार्केट में आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज को पहचानने के काबिल बनाता है। एग्जाम्पल के लिए स्टीव जॉब्स ने एप्पल कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए कस्टमर की जरूरतों को समझा और कई अलग-अलग प्रोडक्ट के प्रोडक्शन पर Focus करने की बजाय डिसीजन लिया कि वो अभी एप्पल में कुछ ही प्रोडक्ट्स बनाएंगे जिनकी क्वालिटीज हम मार्केट से सबसे अच्छी दे सकते हैं, या यूं कहें कि जो चीज हम बिल्कुल कस्टमर की डिमांड के हिसाब से बना सकते हैं। दूसरी तरफ इनएफेक्टिव लीडर बिना फ्यूचरिस्टिक अप्रोच और कस्टमर की डिमांड को समझे अपने पास अवेलेबल प्रोडक्ट्स और टेक्नोलॉजीज को यूज करके अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करते हैं, जिससे लॉन्ग टर्म में फेल हो जाते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल स्मार्टफोन कंपनी ब्लैकबेरी है। मिड 2000 तक ब्लैकबेरी स्मार्टफोन लोगों का एक फेवरेट फोन बन गया था, लेकिन सिर्फ पांच साल बाद उसने अपने 75 कस्टमर्स को खो दिया। लेकिन क्यों? ब्लैकबेरी कंपनी आईफोन और दूसरी टच स्क्रीन स्मार्टफोन की बढ़ती हुई पॉपुलैरिटी को देख नहीं पा रही थी। ये ऐसा फीचर था जिसने उस टाइम लोगों को आपस में कनेक्ट होने को फास्ट और इजी बना दिया था। लेकिन ब्लैकबेरी अपने फोन्स में इस फीचर को ऐड करने की बजाय ज्यादा बैटरी बैकअप पर Focus कर रही थी। कंपनी ये समझ नहीं पाई कि यूजर्स टच स्क्रीन फीचर के साथ कम बैटरी बैकअप वाला फोन भी खरीदने के लिए तैयार हैं, इसलिए यूजर्स दूसरे टच स्क्रीन मोबाइल वाली कंपनीज के फोन खरीदने लगे। ब्लैकबेरी एक अच्छा एग्जाम्पल है कि फ्यूचरिस्टिक अप्रोच ना रखने वाली कंपनीज क्यों फेल हो जाती हैं, क्योंकि ऐसी कंपनीज अपना ध्यान अगली डिमांडिंग चीज को इन्वेंट करने की बजाय पहले से बनी हुई टेक्नोलॉजी पर Focus करती हैं, जिससे वो बदलती मार्केट डिमांड को पूरा नहीं कर पाती और मार्केट से बाहर हो जाती हैं। तो लेसन ये है कि कंपटीशन को बीट करने के लिए आपको अपना Focus इन्वेंशन पर भी करना चाहिए। तो दोस्तों ये थी focus book की समरी। तो आइए वापस से इसके इंपॉर्टेंट लेसन्स को रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपको ये सब पॉइंट्स याद रहें। किसी भी काम में Focus बढ़ाने के लिए आप जो काम करते हैं उससे प्यार होना जरूरी है। जब हम अपने फेवरेट काम को करते हैं तो उसमें Focus करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। रिलेशनशिप को मजबूत बनाने के लिए इमोशनल सिंपैथी पर Focus करें। अपने आज के छोटे गोल्स के साथ साथ बड़ी पिक्चर पर भी ध्यान दें। इससे अपने आज के काम को लेकर अपना Focus अपने आप बढ़ जाएगा। अच्छी लीडरशिप के लिए अपने टीममेट्स के नेचुरल टैलेंट्स को पहचान कर उसके अकॉर्डिंग काम दें ताकि वो अच्छा परफॉर्म कर सकें। अपनी फील्ड की बड़ी पिक्चर से अवेयर रहें कि आने वाले टाइम में किस चीज की डिमांड हो सकती है।
थैंक यू दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आई होप आपने इस बुक को समझ के Focus के बारे में बहुत बारीकियां जानी होंगी। आपकी इस वीडियो से सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या है जिसे आप लाइफ लॉन्ग इंप्लीमेंट जरूर करेंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन वीडियो के साथ। Thank you so much.